GUJ W vs UP W eighteenth WPL T twenty match, Gujarat Giants women's versus UP Warriors women's women's Premier League 18 T twenty match जो कि खेले जाने वाला है। गाइस डब्ल्यूपीएल 2024 के आधे से ज़्यादा मैचेस हो चुके हैं, टीमें अपनी क्वालिफाई भी कर चुकी है, बट आज का मैच अगर आप देखोगे ना तो गुजरात के लिए उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी डिस्क्वालीफाई हो चुका है। बट यूपी वॉरियर्स के दृष्टिकोण से ये वाला मैच काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। उसको ये वाला मैच जीतना ही नहीं है, एक अच्छे मार्जिन से जीतना होगा ताकि उसकी नेट रन रेट पे भी सुधार हो। अब गाइज आज के मैच में जो आप team बनाने जा रहे हो, चाहे वो स्मॉल लीग की हो या ग्रैंड लीग की हो, इसमें गाइज आप दो से तीन गलतियां कर रहे हो जो मैंने देखा है। आप उन प्लेयर्स को सेलेक्ट कर रहे हो जिनका सेलेक्टेड परसेंटेज ऑलरेडी हाई है, बट आज के मैच के लिए गाइज आपको बता दूं दो से तीन प्लेयर ऐसे हैं जिनको कम लोगों ने ले रखा है, बट वो आज के मैच में इंपॉर्टेंट होंगे। और इंपॉर्टेंट होने के पीछे रीजन क्या है कि जब गुजरात और यूपी के बीच मैच होता है ना, तब ये प्लेयर्स काफी अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं। इसके अलावा गाइज जो आपको मैं बताने वाला हूं कि वेन्यू आप लोगों को पता ही है सेम है। पिच रिपोर्ट में भी गाइज थोड़ा सा बदलाव हुआ है कि आज के मैच में पिच कैसा रहेगा उसके बारे में भी बात करेंगे। साथ में अपन देखेंगे क्या प्लेइंग 11 में दोनों टीमों की कुछ चेंज हुआ है या फिर सेम प्लेइंग 11 दोनों टीमों की होने वाली है, उसके बारे में बात करेंगे। और साथ में अपन देखेंगे आज के मैच के लिए कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट चॉइस होगा। तो वीडियो गाइज अगर आपने पूरा देख लिया ना तो इस वाले मैच में विनिंग करना बहुत आसान हो जाएगा। और गाइज आपको एक चीज और बता दूं, अगर आप आज के मैच में बिल्कुल फ्री में खेलना चाहते हो, आपका इन्वेस्टमेंट करने का मूड नहीं है, तो गाइज आप लोगों के लिए एक फ्री गिव अवे है जिसमें आप बिल्कुल फ्री में खेलकर आज का मैच विन कर सकते हैं। बट गाइज मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आप पहले भी आ चुके हैं, बट अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे गाइज सब्सक्राइब का बटन है उसको जाके दबा देना, साथ में बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना, क्योंकि गाइज वीडियो सभी बनाते हैं बट क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए जहां पर आपकी विनिंग लगभग कंफर्म हो जाए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और गाइज इस वीडियो पे भी एक लाइक जरूर देना, क्योंकि इस वीडियो पे भी लाइक्स का टारगेट है 3000 लाइक्स का। अगर आप इतना करोगे ना भाई को अच्छा लगेगा।
तो GUJ W versus UP W women's premier league 2024 का एटीन मैच खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में। अब पूरा डब्ल्यू पी एल ही गाइस दो ग्राउंडों पे हो गया, एक चिन्ना स्वामी और एक अरुण जेटली में। अब यहाँ के पिच में कुछ चेंज हुआ है या वही सेम पिच है, वो अपन देखते हैं। गाइस थोड़ा सा बदलाव ये हुआ है कि अभी तक डब्ल्यूपीएल के जितने मैचेस हो रहे थे ना, जो भी team टॉस जीतकर पहले बैटिंग कर दी थी वो मैच जीतती थी, बट अभी रिसेंटली एक मैच जीता है सेकंड बैटिंग करने वाली team ने भी, और टोटल पांच मैचों में चार मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली team ने जीता है। तो जहां चिन्ना स्वामी स्टेडियम में टॉस जीतकर सेकंड बैटिंग करने वाली team जीतती है, यहां पर पहले बैटिंग करने वाली team जीतती है। और एक चीज और समझ में आई है कि यहाँ का जो पिच है ना गाइज, वो बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग है, क्योंकि ग्राउंड्स काफी ज्यादा छोटे हैं तो चौके छक्के काफी पड़ते हैं। तो आप एवरेज स्कोर मान के चलिए 170 प्लस का बनने वाला है। और जो team पहले बैटिंग करने आए, चाहे वो यूपी हो या गुजरात हो, उसके बैट्समैन को थोड़ा अपनी team में ज्यादा रखना है। इसके अलावा गाइज अगर मैं यहाँ पर विकेट्स की बात करूं तो दोनों को इक्वल प्रपोर्शन में विकेट्स मिलते हैं, बट थोड़े से अगर आप देखोगे तो स्पिनर्स को विकेट्स यहाँ पे ज्यादा मिलते हैं। और आज के मैच के लिए गाइज मैंने दो तीन बॉलर आप लोगों के लिए सेलेक्ट किए, उनको आप अपनी team में डेफिनेटली रख लेना, ताकि जैसे लास्ट मैच में विनिंग हुई थी वैसे ही इस वाले मैच में भी हो जाए। और अभी भी वीडियो पे लाइक नहीं किया है तो एक लाइक जरूर कर देना। गाइज ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support. यहाँ पे गाइज मैं हर मैच की बिल्कुल फ्री team देता हूँ टॉस के बाद। बहुत सारे यूजर्स मेरे यहाँ पे ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं, क्योंकि अब आईपीएल भी आ रहा है, फिर वर्ल्ड कप भी आएगा, तो सबको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए और क्वालिटी के साथ अगर आपको बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए ना, बिल्कुल आप सही चैनल पे आए हो। तो Telegram channel Sure Expert Support को जरूर ज्वाइन कर लेना। डिस्क्रिप्शन और comment सेक्शन में सबसे टॉप पर पिन किया हुआ लिंक है, नीले कलर का ब्लिंक करता हुआ, बस उस पर आपको क्लिक करना है, सीधा आप टेलीग्राम पे आ जाओगे और जाके जरूर ज्वाइन कर लेना। अगर अभी तक नहीं किया है तो सबसे पहला काम करिए, इस चैनल को ज्वाइन कर लें। अब गाइस इस वाले वेन्यू पर जो लास्ट दो मैच खेले गए ना, उसमें कैसा स्कोर बना है। सबसे पहले हुआ था आठ मैच को, अभी लास्ट दो मैच की बात कर रहा हूँ। यूपी वॉरियर्स और दिल्ली कैपिटल के बीच ये मैच लो स्कोरिंग रहा, एक सौ अड़तीस बनाए और दिल्ली एक सौ सैंतीस ही बना पाया। और यहां पर देखिए नौ मार्च को मैच हुआ गुजरात जायंट्स और मुंबई इंडियंस वुमेन्स के बीच। गुजरात ने भाई पहले बैट करके ये मान के चले थे सबकी ये मैच ले गई, 190 बनाए और उसके बाद हरमनप्रीत कौर जो अपनी लास्ट मैच में अपने को अच्छे पॉइंट स्कोर करा के गई, उसने 191 तक मैच को ले गई और मैच को जिता दिया। तो ये वाला मैच काफी ज्यादा हाई स्कोरिंग रहा, तो मुझे लग रहा है रन काफी बनने वाले हैं, पिच काफी ज्यादा बैटिंग सपोर्टिव लग रहा है।
इसके अलावा गाइज अगर आप आज के मैच में बिल्कुल फ्री में खेलकर विन करना चाहते हैं तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था, आपको एक ऐप बताऊंगा। ऐप का नाम है गाइज Mymaster11 ऐप <clears throat> और ये हरमनप्रीत कौर जो कि मुंबई की कप्तान है, अभी बहुत अच्छा कर रही है, वो इनकी ब्रांड एम्बेसडर भी है। और यहाँ पर गाइज एक लाख रुपए का फ्री गिव अवे चल रहा है। अगर आपने Mymaster11 ऐप को अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन में आपको इस ऐप का लिंक दिखेगा, जाके जरूर से डाउनलोड कर लेना। मैच ओपन करना, गिव अवे आपको शो हो जाएगा और बिल्कुल फ्री में खेलकर आप आज के मैच में विन कर सकते हैं। तो जल्दी से जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए और इस कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करिए क्योंकि बहुत फास्टली फिलअप हो रहा है। बट इस ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब क्या प्लेइंग 11 गाइस आज के मैच में गुजरात जायंट्स वुमेन और यूपी वॉरियर्स वुमेन्स के बीच होने वाली है, वो अपन एक बार देखते हैं। अगर गुजरात जायंट्स वुमेन्स की बात करूं तो लॉरा वुल्फट के साथ आएगी बैथ मुनी ओपन करने, इसके बाद आएगी डी हेमलता, बहुत ही अच्छी बैटिंग की थी लास्ट मैच में। फिर आएगी लिचफील्ड गार्डनर, यहाँ पे फुलमाली, इसके बाद ब्रायस आएगी, स्नेह राणा, तनुजा कंवर, मेघना सिंह और शोभना शकील। अब मैं आपको बताता हूँ कौन-कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो मोस्टली लोगों के team में मिलेंगे। बैथ मुनी आपको मोस्टली लोगों की मिलेगी, हेमलता मिलने वाली है, लॉरा वुल्फट आपको मिल जाएगी। <clears throat> ये तीन ही प्लेयर ऐसे हैं जो आपको गुजरात की तरफ से मोस्टली लोगों की team में मिलेंगे। बट सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि ऐसे कौन से प्लेयर है जो आज के मैच में अपने को रखने चाहिए। इनमें क्या लिचफील्ड को रखे, क्या गार्डनर को रखे। बॉलिंग सेक्शन में चार ऑप्शन है अपने पास, स्नेह राणा, तनुजा कंवर, मेघना सिंह, शकील, ब्रायस, इसमें से किसको रखे। और ऐसे कौन से बॉलर है जो कंप्लीट ओवर्स कराएंगे, डेथ में बॉलिंग कराएंगे और इस पिच के अकॉर्डिंग कराएंगे, इस पे अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं। यूपी वॉरियर्स वुमेन्स की मैं बात करूं तो एलिसा हेली के साथ आएगी केपी नवगिरी ओपन करने, फिर दीप्ति शर्मा, ताहिला एमसीग्राथ, ग्रेस हैरिस, एस शेरावत, पूनम खेमनार, सोफी एस्क्लेटन, शाइमा ठाकुर, <clears throat> सुल्ताना और राजेश्वरी गायकवाड़। अब इस team में अगर आप देखोगे ना, Alyssa Healy, Deepti Sharma, Grace Harris, Sophie Ecclestone, ये चार प्लेयर तो ऐसी है जिसके बारे में ज्यादा बात करेंगे तो कोई मतलब नहीं है <clears throat> क्योंकि आप भी लेके आ रहे हो और मोस्टली लोग लेके आएंगे। बट सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है, क्या केपी नवगिरी को रखे, क्या ताहिला एमसीग्राथ जो कि वर्ल्ड की बेस्ट ऑलराउंडर्स में आती है, क्या इसको आज के मैच में रखना चाहिए। बॉलिंग सेक्शन में क्या सहीमा ठाकुर, <clears throat> जी सुल्ताना और राजेश्वरी गायकवाड़ को रखना चाहिए। इस पे गाइज अपन इस वीडियो में बात <clears throat> करने वाले, इसलिए गाइज अभी तक आपने इस वीडियो पे लाइक नहीं किया है ना तो कर देना, क्योंकि आपका हर पॉइंट मैं क्लियर करके दूंगा और पूरा वीडियो लास्ट तक देख लेना। और अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, जरूर कर लेना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। अब गाइज सबसे पहले चलते हैं विकेट कीपर सेक्शन में।
कौन सा प्लेयर है जो विकेट कीपर सेक्शन में से रखना चाहिए आज के मैच के लिए गुजरात जायंट्स और यूपी वॉरियर्स? सबसे पहला नाम है बेथ मूनी, ओपन करेगी और मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है टीम के कप्तान है। और अभी जो लास्ट दो मैचों से इसकी फॉर्म आई है ना, बहुत ही जबरदस्त आई है। लास्ट मैच में 66, इसके अलावा 85। इस पिच पर दो मैच खेले, एक सौ इक्यावन रन बनाए। तो अरुण जेटली स्टेडियम बेथ मूनी को बहुत पसंद आ रहा है <clears throat> तो ये तो डिफॉल्ट पिक हो गई। एलिसा हेली जो कि इसकी कप्तान है, ओपन करेगी यूपी वॉरियर्स की। लास्ट मैच में उनतीस, पचपन, तैंतीस। थोड़ा सा है ना यूपी वॉरियर्स की जो एलिसा हेली है ना, इसको अरुण जेटली स्टेडियम थोड़ा सा कम पसंद आ रहा है, बेथ मूनी को ज्यादा अच्छा लग रहा है। इस पिच पर दो मैच बत्तीस रन और आप देखिए गुजरात के अगेंस्ट तीन मैच बावन रन। फिर भी गाइज मैं आपको बोलूंगा ये दोनों ही ऑस्ट्रेलिया के बेस्ट प्लेयर्स में आती है। स्टंपिंग कैचिंग के भी पॉइंट देगी और बैटिंग भी अच्छी करती है। तो हेली को भी रख लेना और मूनी को भी रख लेना, चाहे आप एस एल खेल रहे हो या जी एल। ये दोनों मेरे हिसाब से डिफॉल्ट पिक होनी चाहिए, इनको ड्रॉप नहीं करना है। बढ़िया पिक आज के मैच के लिए बनने वाली है। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं गुजरात जायंट्स वुमेन्स की बैटिंग सेक्शन की, कि GUJ W की तरफ से बैटिंग सेक्शन में किसको रखे। अब देखिए लॉरा वुल्फट की बात करूं ना तो थोड़ा सा ये पिच अच्छा लग रहा है वुल्फट को। दो मैच खेले, 89 रन बनाए। यूपी वॉरियर्स के अगेंस्ट दो मैच 45 ओपन कर रही है। लास्ट मैच जरूर अच्छा नहीं गया बट उससे पहले 76 है। लिचफील्ड की बात करूं गाइज, ये थोड़ी अगर आप देखोगे ना पूरे डब्ल्यू पी एल 2024 में एक दो मैच में अच्छा करिए, बाकी फॉर्म नहीं रही है। तो लिचफील्ड को मैं आपको बोलूंगा मत ही रखना, क्योंकि लास्ट तीन मैचों में आप देखिए तीन अठारह पंद्रह और ये वाला वेन्यू तो वैसे भी इसको थोड़ा कम रहा सारा है। डी हेमलता नंबर तीन पोजीशन पे खेलेगी। गाइज आपको बता दूं, मैं हमेशा बोलता हूं लास्ट सीजन की ये हीरो थी। लास्ट सीजन में इसने तीस की एवरेज से रन बनाए थे, पर थोड़ा इस डब्ल्यू पी एल में खो गई थी, बट वो खोई हुई हेमलता वापस आ चुकी है और लास्ट मैच में 74 बनाए। और सबसे बड़ी बात है यूपी के अगेंस्ट खेलना पसंद करती है, तीन मैच अस्सी रन, अप्रॉक्स पच्चीस का एवरेज। और यहाँ पे है फुलमाली, ये मेरे हिसाब से कुछ खास पिक नहीं है, इसको इन्होंने हरलीन देओल की जगह टीम में रखा है, <clears throat> शायद मैं कंफर्म नहीं हूँ बट मुझे ऐसा लगता है। तो यहाँ पर किसको रखना चाहिए, देखिए वुल्फट को रख लेना, ये बहुत अच्छे प्लेयर है, अच्छा करेगी और अगर गुजरात पहले बैट करती है तो डेफिनेटली। और दूसरा हेमलता को भी मुझे लग रहा है जिस तरीके से लास्ट मैच में बैटिंग करी है कंसिस्टेंसी फॉर्म रख सकती है, चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, आपका डिसीजन है, बट ये दोनों मेरे हिसाब से बढ़िया चॉइस होने वाली है। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं यूपी वॉरियर्स वुमेन की बैटिंग सेक्शन की, पहला नाम आता है इनकी धाकड़ बैट्समैन केपी नवगिरी, जो कि क्रिस गेल की बहन लगती है थोड़ी सी देखने में।
आ, मैंने एज ए मजाक के मूड में बोला है, वापस मैं वर्ड्स ले लेता हूँ। आपको बता दूं नवगिरी जब अपने रिदम में होती है ना तब बहुत अच्छा करती है, अदरवाइज हर मैच में नहीं चलती। चार मैचों में एक मैच में ही चलती है, लास्ट तीन मैचों में पाँच, अठारह, बारह। और ये वाला वेन्यू तो बिल्कुल ही सूट नहीं कर रहा, दो मैच में बारह रन, बारह रन। श्वेता शेरावत सामने वाली टीम गुजरात के अगेंस्ट अभी तक दो मैच खेले, सात रन बनाए। इस डब्ल्यूपीएल में तीन मैच में मिला के अब तक सात रन बनाए टोटली। और यहाँ पे पूनम खेमनार कुछ खास नहीं कर रही। तो यहाँ पे यूपी वॉरियर्स वुमेन्स की अगर आप देखोगे बैटिंग सेक्शन तो बहुत वीक है, तो इनके अपन ऑलराउंडर्स और बॉलर्स पे फोकस करेंगे। बैटिंग सेक्शन से एक भी प्लेयर ऐसा नहीं है जो आप पिक कर सकते हो। हाँ, अगर आपको ग्रैंड लीग खेलनी है, मेगा खेलना है, अगर यूपी पहले बैट करता है तो आप नवगिरी के साथ ले सकते हो, थोड़ा सा रिस्क हो सकता है आज के मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दे जाए। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं गुजरात जायंट्स वुमेन्स के ऑलराउंडर्स की, कि इसकी तरफ से अपन ऑलराउंडर्स में से किसको रखें। पहला नाम है गार्डनर, वैसे बहुत अच्छी प्लेयर है, अपनी बैटिंग से भी अच्छा करती है, बट अगर आप इस डब्ल्यूपीएल 2024 में बात करोगे तो बैटिंग से ज्यादा अपनी बॉलिंग से काफी अच्छा कर रही है, बैटिंग से थोड़ी वीक चल रही है। लास्ट तीन मैचों में पांच विकेट है इसके नाम। ये वाला पिच काफी अच्छा लग रहा है इसको एज ए बॉलिंग देखोगे आप। कैथन ब्राइस को भी अगर आप देखोगे तो स्टार्टिंग में थोड़ा अच्छा की थी, बट अभी लास्ट दो तीन मैच से काफी एक्सपेंसिव भी हो रही है, उतना अच्छा नहीं कर रही। और स्नेह राणा को तो अभी तक विकेट भी नहीं मिला, और लास्ट मैच में तो बहुत ही बुरा धोया था इसको हरमनप्रीत कौर ने, तो ये तो मेरे हिसाब से हो सकता है आज के मैच में खेले ही नहीं, प्लेइंग इलेवन में ही ना आए। तो यहाँ पर सीधी सीधी पिक है गार्डनर, और कोई चॉइस नहीं है, इसको ही आपको रखना है। यहाँ पे गाइस बात करें यूपी वॉरियर्स का ऑलराउंडर्स, अब देखिए इसका बैटिंग सेक्शन मैंने आपको बोला था ऑलरेडी वीक है, बट ऑलराउंडर सेक्शन काफी स्ट्रांग है। पहला नाम है ग्रेस हैरिस, जो कि इस डब्ल्यूपीएल की बेस्ट ऑलराउंडर्स में आती है। लास्ट मैच में अपनी बॉलिंग से दो विकेट निकाले थे, उससे पहले साठ रन बना चुकी है। और आप देखिए गुजरात के अगेंस्ट इसने तीन मैच खेले, 191 रन बनाए, अप्रॉक्स आप मान के चलिए साठ के आसपास का एवरेज है इसका, हैरिस का गुजरात के अगेंस्ट। दीप्ति शर्मा ये तो जबरदस्त निखर के आ रही है, अपनी बैटिंग बॉलिंग सब तरीके से बैश कर रही है। लास्ट मैच में चार विकेट प्लस 59 रन, उससे पहले तैंतीस रन एक विकेट और सत्रह रन। तो जब से अरुण जेटली स्टेडियम में इनका विमान लैंड हुआ है, दीप्ति शर्मा की तो फॉर्म ही अलग लेवल पे चले गई। तो दीप्ति शर्मा और ग्रेस हैरिस को रखना है। बट गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैंने क्या बोली थी कि मैं नहीं भी बोलूंगा तो भी आप इन दोनों को तो रखोगे, बट क्या इनमें से कप्तान वाइस कप्तान भी बन सकता है आज के मैच में, वो बात करेंगे। ताहिला एमसी ग्राथ की अगर मैं बात करूं तो इस सीजन में फॉर्म बिल्कुल भी नहीं चल रही, बिल्कुल फ्लॉप चल रही है। तो मैं आपको बोलूंगा नहीं ज्यादा रिस्क लेने को, आप जीएल में ट्राई करना, एसएल में तो बिल्कुल नहीं। तो यहाँ पे हैरिस और दीप्ति शर्मा दोनों को आपको रखना है।
यहाँ पे गाइस बात करें GUJ W की बॉलिंग सेक्शन की, तो गुजरात जायंट्स की तरफ से बॉलिंग में किसको रखे, क्योंकि अगर आप बॉलिंग देखोगे ना दोनों ही टीम की बहुत वीक है। यहाँ पे ध्यान से आपको एक दो प्लेयर सेलेक्ट करने हैं। पहला नाम है तनुजा कंवर, हर मैच में एक एक विकेट इसको मिल जाता है, बढ़िया चॉइस है। शोभना शकील मेरे हिसाब से कुछ खास नहीं कर रही। और मेघना सिंह की बात करूं, एक मैच में जरूर इसको चार विकेट मिले थे, बट ये वाला वेन्यू इसको रास नहीं आ रहा। इस पिच पर अभी तक दो मैच खेले, एक भी विकेट इसको नहीं मिला। तो यहां पर भी सीधी सीधी चॉइस आ रही है तनुजा कंवर की, जो कि एक बढ़िया चॉइस लग रही है। यहाँ पे यूपी वॉरियर्स वुमेन्स में देखिए सोफी एस्क्लेटन तो ये तो डिफॉल्ट पिक रहेगी, क्योंकि हर मैच में एक एक विकेट ले जाता है, वर्ल्ड की बेस्ट बॉलर्स में आती है ना, और इसको कोई से भी पिच पे खिला दो मैटर नहीं करता। और सामने वाली टीम गुजरात के अगेंस्ट तीन मैच छह विकेट है। शईमा ठाकुर दो विकेट मिले थे गाइस, इस प्लेयर पे मैं थोड़ा आपको फोकस करूंगा। सेलेक्टेड परसेंटेज भी आप देखोगे तो इसका लो है, पर जिस तरीके से इसने लास्ट मैच में बॉलिंग कराई थी, शेफाली वर्मा को जिस रिदम में आउट किया था, मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं ये विकेट टेकिंग बॉलर है, डेथ में काफी अच्छा करेगी। राजेश्वरी गायकवाड़ की भी लास्ट दो मैचों से फॉर्म जा चुकी है, और गौहर सुल्ताना तो बिल्कुल अच्छा नहीं कर रही, बा-, बांग्लादेश की ये बॉलर है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव साबित हो रही है, तो मुझे सही पिक नहीं लग रही। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से सोफी एस्क्लेटन के साथ शईमा ठाकुर पे आप जरूर फोकस करिएगा। अब गाइस आज के मैच में कोई ऐसा बड़ा प्लेयर है जिसको अपन ड्रॉप कर सकते हैं अपनी ग्रैंड लीग के टीम में, तो यहां पर अगर आप देखोगे ना तो लॉरा वुल्फर्ट थोड़ा सोफी एस्क्लेटन के अगेंस्ट में फंसती है। अगर आप देखोगे दो बार आउट कर चुकी है छप्पन बॉलों पे। इसके अलावा यहाँ पे ग्रेस हैरिस गार्डनर को यहाँ पे दो बार आउट कर चुकी है, बाकी सब एक एक बार है। बट गार्डनर देखिए तहिला एमसेग्रात को बहुत परेशान करती है, 46 बॉल्स पे तीन बार आउट, तो ये रिदम पे आप इसको ड्रॉप कर सकते हैं। क्या गुजरात जायंट्स वुमेन्स आज के मैच में चेंज करेगा? देखिए कर लेगा तो बेटर ही रहेगा, क्योंकि वैसे भी बाहर हो चुका है। तो इनके बेंच पे बैठे हुए प्लेयर से देखिए हरलिन बाहर हो चुकी, वैदा हैनी, मन्नत कश्यप को ये खिला सकते हैं और यहाँ पे लिया तुन्हू को बुला सकते हैं, बाकी संभावना कम है। यूपी वॉरियर्स मुझे नहीं लगता कोई चेंज करेगा, एक चेंज पॉसिबल है, चमारू अट्टापट्टू वापस आ सकते हैं कमबैक, और ये वर्ल्ड की बेस्ट ऑलराउंडर्स में आती है, तो आप इस पे थोड़ा फोकस करिएगा। अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आती है कि आज के मैच में मैंने आपको बॉलर्स तो बता दिए, ऑलराउंडर्स भी बता दिए। अब भाई इनमें से अपन फाइनली किसको लेके आए जिससे अपनी एक बेस्ट टीम क्रिएट हो। तो ये सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है मेरा, क्योंकि इस सेक्शन में आपको पता लगता है कौन से बॉलर को पिक करे, डेथ में कौन करा रहा है, फुल ओवर्स कौन करा रहा है, और ऐसे कौन से बॉलर है जो अच्छा कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं गुजरात जायंट्स वुमेन की बात करूं, तनुजा कंवर को डेफिनेटली रखना, क्योंकि ये हर मैच में विकेट टेकिंग है, निकाल रही है।
गार्डनर को रखना क्योंकि बैटिंग से नहीं वो बॉलिंग से काफी अच्छा कर रही है। और बस ये दो ही प्लेयर है इस वाली टीम से जो आप लेने लायक है। बाकी दैत के तनुजा है, गार्डनर है, स्नेह राणा है। यूपी वॉरियर्स में शहीमा ठाकुर को डेफिनेटली रखना, बहुत अच्छी बॉलिंग कराई थी लास्ट मैच में। दीप्ति शर्मा बेस्ट चॉइस होने वाली है, सोफी एस्क्लेटन बेस्ट चॉइस होने वाली है और ग्रेस हैरिस। तो यहाँ पर ये चार प्लेयर है लेने लायक, यहाँ पर ये दो प्लेयर है लेने लायक। तो छह प्लेयर तो गाइस यहाँ से डिसाइड हो गए, बाकी के पांच प्लेयर बैट्समैन हो जाएंगे, विकेट कीपर हो जाएंगे, इनको रख सकते हैं। दैत में हो जाएंगे एस्क्लेटन, बॉलर यहाँ पे राजेश्वरी गायकवाड़। अब final team of today match क्या रहेगी, बट उससे पहले गाइस अगर मैंने इस वाली टीम में अगर एक भी चेंज किया ना तो फाइनल अपडेट के लिए भाई रिक्वेस्ट है एक बार टेलीग्राम पे जरूर आ जाना। डिस्क्रिप्शन में comment पे आपको लिंक लिखेगा, डिस्क्रिप्शन में आप मोर का बटन दिखेगा उस पर क्लिक करना, फिर आपको लिंक दिखेगा, क्लिक करके आ जाना। फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है। और Mymaster11 ऐप पे खेलोगे तो बहुत ही बेटर रहेगा। देखिए विकेट कीपर में दोनों कप्तान आ गए, हैली और मुनी, और सबसे बड़ी बात है दोनों ओपन करेगी और दोनों ऑस्ट्रेलिया की, कितनी जबरदस्त बात होने वाली। यहाँ पे लॉरा वुल्फर्ट, डी हेमलता, यहाँ पर है गार्डनर, ग्रेस हैरिस, दीप्ति शर्मा। ये अट्टा पट्टू पे अभी मैं क्रॉस कर रहा हूँ, अगर खेलेगी तो रखेंगे, अदरवाइज ड्रॉप। यहाँ पे सोफी एस्क्लेटन, तनुजा कंवर और शहीमा ठाकुर। कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच में अगर मैं चॉइस की बात करूं तो सोफी एस्क्लेटन को कर सकते हो सी या वीसी, या फिर अहली और बूनी में से। मूनी भी बहुत बढ़िया चॉइस है कैप्टनसी की, क्योंकि बैटिंग बॉल और स्टंपिंग कैचिंग के भी पॉइंट देगी, तो यहाँ पर आप ऐसे क्रॉस कर सकते हैं। बाकी मैं फाइनली किसको बनाऊंगा वो टॉस के बाद आपको टेलीग्राम पे पता लग जाएगा। तो GUJ W vs UP W WPL 18 T20 match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन है, कौन से प्लेयर आज के मैच में मैन ऑफ द मैच बनेगी? आंसर आप comment सेक्शन में जाके दे सकते हो। और आंसर देते समय आपको एक चीज का ध्यान रखना है, वीडियो पे लाइक होना चाहिए, चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए। और गाइज ऐसे ही वीडियो देखते रहे और ऐसे ही प्यार देते रहे। ठीक है भाइयों, आदाब, नमस्कार। मेरा वीडियो गाइज फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था। जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना और चैनल सब्सक्राइब कर जाना।